वेल अगर मैं आपसे पूछूं कि कोल्ड ड्रिंक किस कलर की पाई जाती है, आप ज़रूर यही कहे कि ब्लैक। लेकिन दोस्तों, आज मैं आपको जिस देश की सैर कराने जा रहा हूँ, वहाँ की कोल्ड ड्रिंक ब्लैक नहीं बल्कि ग्रीन होती है। दोस्तों, उसी तरह हर जगह बर्गर ब्राउन पाया जाता है, लेकिन दोस्तों ये एक ऐसा देश है जहाँ पे बर्गर ब्राउन नहीं बल्कि ब्लैक में पाया जाता है। दोस्तों, इस देश ने ये बता दिया कि हीरो से जीरो अपनी मेहनत से बनते हैं। यहाँ की ट्रेन तो 500 किलोमीटर से भी तेज़ भागती है। तो दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ japan की। दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल स्टडी challenger में। तो दोस्तों चलिए आज मैं आपको japan की सैर करवाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। उगते हुए सूरज का देश japan अपने संस्कृति, खान पान से लेकर टेक्नोलॉजी के लिए दुनिया भर में मशहूर है। japan को एशिया का सबसे विकसित देश माना जाता है। यहाँ के लोगों की गिनती दुनिया में सबसे अधिक कर्मठी के तौर पर होती है। आज हम आपको इस देश से जुड़े कुछ और खास रोचक तथ्य के बारे में बताते हैं। japan में एक ऐसा भी कानून है जिसके तहत बच्चों को 10 साल की उम्र तक किसी भी तरह का कोई परीक्षा देने की ज़रूरत नहीं पड़ती। इन 10 साल में उन्हें बचपन की ज़िंदगी का मजा लेने का मौका दिया जाता है। japan में सार्वजनिक स्थानों पर ज़ोर ज़ोर से बोलना या किसी चीज़ को सूंघना असभ्यता माना जाता है। इतना ही नहीं बल्कि अगर कोई व्यक्ति किसी व्यक्ति को छू देता है तो उसे तीन बार माफ़ी मांगनी पड़ती है। japan में लोग नौ वर्ष की खुशी में सबसे पहले मंदिर में जाकर 108 बार घंटियाँ बजाते हैं। japan एक प्राचीन देश है। यहाँ की रीति रिवाज पर परंपराएं भी बेहद अनूठे हैं। जैसे हमारे देश में लोग हाथ जोड़कर अभिवादन करते हैं, ठीक वैसे ही japan में किसी भी व्यक्ति के सम्मान में झुककर अभिवादन का रिवाज है। सबसे खास बात यह है कि जो जितना ज़्यादा सम्मानित होता है उसके प्रति उतना ही ज़्यादा झुका जाता है। वही व्यक्ति भी चाहे कितना भी बड़ा या प्रतिष्ठित हो, वह भी सामने वाले व्यक्ति को अभिवादन में झुक जाएगा। इनके बीच बस झुकाव ही डिग्री में अंतर होता है। japan के लोग साफ सफाई के प्रति बहुत जागरूक हैं। विद्यालय में छात्र और शिक्षक दोनों मिलकर कक्षाओं की साफ सफाई करते हैं। यहाँ के लोग दीर्घ आयु होते हैं और japan के लोगों की औसत उम्र बिरासी वर्ष है, जो सभी देशों के औसत से बहुत अधिक। यहाँ के सभी लोग बहुत फिट और तंदुरुस्त रहते हैं, लेकिन कैसे, क्या आपको पता है? इसका सबसे ज़्यादा क्रेडिट जाता है यहाँ के लोगों के टेस्ट को। यहाँ हर खाने में आपको ग्रीन टी देखने के लिए ज़रूर मिलेगा। जो मैंने पहले कहा था आपको कि ये एकमात्र ऐसा देश है जहाँ कोल्ड ड्रिंक ब्लैक नहीं बल्कि ग्रीन पाई जाती है। यहाँ की चाय भी हमारे देश से बहुत अलग होता है। हमारे यहाँ चाय में चाय पत्ती, चीनी और दूध से बनाया जाता है, लेकिन ये एक ऐसा देश है जो चाय पत्ती, चीनी तो यूज़ ही नहीं करते, यहाँ तक कि वे तो दूध का भी इस्तेमाल नहीं करते। वहाँ तो चाय एकदम अलग ही होती है, इसलिए तो ये चाय japan की उसे फेवरेट है। यहाँ एक नहीं बल्कि सौ तरह की चाय का पैदावार होता है। यहाँ पर ग्रीन टी का ग्रेस कितना है आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वहाँ की जो आइसक्रीम होती है वो भी ग्रीन ही होती है।
अब आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अब कोई इतना हरा चीज़ खाएगा तो जीवन में हरियाली तो आएगी ही ना। यहाँ के लोग ज़्यादातर समुद्री इलाकों में उगने वाली सब्जियाँ ही खाते हैं, जो कि ज़मीन पे उगने वाली सब्जी के मुकाबले कई पोषक तत्व होते हैं। इसलिए आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यहाँ के लोग इतने फिट कैसे हैं। सो दोस्तों, जापान के बारे में ये सब जान के आपको कैसा लगा मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। दोस्तों, और ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स वीडियो के लिए मेरे चैनल को जल्दी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। और एक आपसे विनती है कि प्लीज़ ये वीडियो अपने तक ही नहीं बल्कि अपने तमाम दोस्तों पर भी शेयर कीजिए ताकि वो भी इन सब के बारे में जान सके। Thank you for watching. Next video में मिलते हैं और ऐसे अमेजिंग फैक्ट्स के साथ।